हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू हेल्थ क्यार हब चैनल, आज हम वीडियो पर नो पाइल कैपसूल के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाओं, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हैं, तो प्लीज जरू करें, तो आए हम नो पाइल कैपसूल के बारे में बात करते हैं, यह कैपसूल आंतरिक और बहरी बवासीर गुदा विदर के चिकत्सा प्रभंधन और सरजरी के बाद बवासीर की पुन्रावित्ती की रोक्थाम के लिए किया जाता है, बवासीर एक पीड़ा दायक इस्थ होती है, जिसमें गुदा के आसपास और मलाशय की नीचले हिस्से के अंदर मुलायम टिश्यू में आंतरिक और बहरी नसें रक्त के अटकाव के साथ सूज जाती हैं, यह नसें गुदा शेत्र से बाहर उभरी हुई देखी जा सकती हैं, बवासीर में अक्सर रक्त बहता है जिससे खुजली वपरिशानी होती है, इन मामलों में आमतर पर जलन और रक्त बहा होता है जिससे खुजली होती है, रक्त बहनियों की दिवारें फैल जाती हैं और ठके जम जाते हैं, जिससे सूजन और पीड़ा और बढ़ जाती है, आमतर पर कब्ज के कारण बवासीर हो कपज के कारण होता है और मलाशय शेत्र में अपशिष्ट पदार्थों के एकत्र होने से बवासीर उभरता है जब मल निकालने के लिए जोड़ दिया जाता है तो इस दबाव से पेट के अंदर दबाव बढ़ता है जिससे मलाशय के आसपास रक्त वहनियों में सूजन आ जा और आमतार पर पाचन अगने की कमी से बवासीर होता है इसलिए इसके उपचार वर रोक्थाम के लिए उचित विहार आहार विहार आवश्यक है बवासीर और गुदा के फिशर के उपचार के लिए नोपाईल एक करांती कारी आईरवेदिक मिश्रण है इसमें स्वन गुलवेल्त सत्व और अर्शकुठार रस के गुण समाय है जो इसके लक्षणों से रहात देकर विकार दूर करता है और यह बवासीर से जुड़ी पुरानी कबज को ठीक करता है नोपाईल एक रोगानू रोधी के रूप में भी कार्य करता है और शरीर में माइक्रोबिय संक्रमन को रोगता है नोपाईल कैपसूल सहन शीलता योग्य है और प्रतिकूल प्रभाओं से मुक्त है और शुरुवात में ही उपचार करने पर बवासीर के अधिकांच मामलों को बिना ओपरेशन से ठीक किया जा सकता है अगर इस्तिती का सही तरीके से इलाज नहीं करा पर इसे ठीक होने में बरसों लग जाते हैं इसलिए शिगर उपचार की सलहा दी गई है नोपाईल कैपसूल दिन में तीन बार तीस से साथ दिन तक लेने की सलहा दी जाती है इसके बाद दिन में एक कैपसूल छह सबता तक ले इससे बावासीर वापस होने से रोकने में पाने मामलों में और गुदा फिशर में शल्यक्रिया के बाद लंबे उपचार के रूप में रोजाना एक कैपसूल दिन में तीन बार छे से बारा माहा तक लेने की सलहा दी जाती है और त्वरित रहत्व के लिए सुझाया गया आहार परहेज का सक्ती से पालन करना चाहिए और किसी भी दवा का सेवन चिकितसक की निगरानी में लेना बहतर होता है